नमस्ते। उत्तराखण्ड के गढ़वाल इलाके के रुद्रप्रयाग जिले में ऋषिकेश से करीब 223 किलोमीटर और गौरीकुंड से पैदल मार्ग द्वारा करीब 14 किलोमीटर की चढ़ाई के बाद 11,755 फीट की ऊंचाई पे हमारा पांचवा ज्योतिर्लिंग केदारनाथ जी है। केदारनाथ जी का इसलिए भी वह है कि ये इतनी हाइट का अकेला ज्योतिर्लिंग है जो इतनी हाइट पे है, मतलब हाईएस्ट। और दूसरी इसकी विशेषता यह है कि जो हमारे चार धाम हैं उसमें से जो बद्रीनाथ है उसके पास ही केदारनाथ भी स्थित है, मतलब एक जगह शिव और एक जगह विष्णु। ऐसी मान्यता है कि इस जो प्रेजेंट इस समय केदारनाथ मंदिर है इसका निर्माण वैसे तो महाभारत काल में हुआ था, लेकिन इस समय इसको शंकराचार्य ने बनवाया था। उसके बाद ये 400 वर्षों तक बर्फ से ढका रहा। बाद में ये फिर अब जिस रूप में है वो हम लोग इसकी आज वैसे ही रूप में पूजा अर्चना करते हैं। आ, इसकी एक महत्व और यह है, एक छोटा चार धाम भी बोला जाता है उत्तराखण्ड का, जिसमें बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री को, इन चार को मिला के एक छोटी चार धाम की यात्रा भी कही जाती है। केदारनाथ मंदिर अप्रैल में अक्षय तृतीया के दिन खुलता है और नवंबर में कार्तिक पूर्णिमा के दिन ये बंद हो जाता है। उसके बाद जो विग्रह हैं शिव जो हैं वो नीचे उखीमठ में आ जाते हैं और चूंकि वहां बर्फ पड़ रही होती है इसलिए वहां पे से ये शिफ्ट हो जाते हैं और उसके कपाट बंद हो जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि वहां पे छह महीने जब बर्फ पड़ती है तो एक दीपक लगातार जलता रहता है और जब इसके कपाट अप्रैल में खुलते हैं तो उस समय मंदिर भी बिल्कुल साफ सुथरा रहता है और दीपक भी छह महीने तक अनवरत जलता हुआ पाया जाता है। यहाँ पे मंदाकिनी नदी जो अलकनंदा का एक ट्रिब्यूटरी है वो उसके पास से होके बह रही होती है। और जो पुरानी कथा है उसके अनुसार विष्णु के जो दो के जो अवतार थे नर नारायण, उन्होंने एक समय भगवान शिव की आराधना की, उनकी पूजा की और प्रसन्न होके शिव ने अपने दर्शन दिए। उसके बाद जब शिव जी ने पूछा कि भाई बताइए आपको क्या चाहिए, तो उन्होंने कहा हम तो केवल आपके दर्शन चाहते थे। और लेकिन उसके बाद शिव जी इसी केदारनाथ में अपना निवास स्थान भी उन्होंने शिवलिंग में बना लिया। दूसरी कथा यह है कि महाभारत जब हो गया तो महाभारत की लड़ाई के बाद पांडवों को लगा कि उनके ऊपर ब्रह्म हत्या, गौ हत्या, आत्मकुल नाश, ये सब दोष लगे हैं। और उन्होंने जब व्यास मुनि से पूछा तो उन्होंने कहा भाई इसका तो एक ही हल है कि तुम जाके भगवान शिव से इसकी क्षमा याचना करो और फिर तुम्हें कुछ तुम्हारा ये संकट दूर हो सकता है। पांडव वहां से विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ आए। भगवान शिव इस बात से खिन्न थे, उन्होंने शिव शिव विश्वनाथ को छोड़ के वो चले गए पहाड़ पे। जब पांडव लोग फिर केदारनाथ पहुंचे तो वहां पे भी ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव ने उस स्थान को छोड़ के गुप्त घाटी में चले गए। तो गुप्त घाटी में वो एक बैल या नंदी के रूप में वो जब चल रहे थे तो उनको भीम ने देखा और भीम उनको पहचान गए कि ये शिव है। भीम ने जो बैल का जो पीठ होती है, उसका जो पुट्ठा होता है, उसको पकड़ा और भगवान शिव वहां से जाने की कोशिश करने लगे। वही हिस्सा वहां रह गया और वहां पे केदारनाथ की स्थापना हुई। हालांकि बाद में भगवान शिव प्रसन्न हुए और इन लोगों को उन्होंने फिर अभयदान दिया, वरदान दिया और वहीं पे से ऐसा कहा जाता है कि इनके पापों से पांडवों को मुक्ति मिली और वहीं से सीधे स्वर्ग तक की सीढ़ी बन गई जिससे इन लोग चले गए। वहीं पे एक इसी श्रुति के अनुसार वहां पे ये केवल एक नहीं, पंच केदार के नाम से ये मशहूर है। वहां पे पांच शिव के वो हैं, जैसे केदारनाथ तो हमारा आप सब जानते हैं, जो जिसमें कहा जाता है कि शिव जी बैल की जो पीठ होती है उसके रूप में। उसके बाद दूसरा है तुंगनाथ, उसके बाद दूसरा है तुंगनाथ, जहां पे कार द्वारा कोई जा सकता है, वही एक अकेला इन पांच केदार में है जहां वाहन द्वारा कोई जा सकता है। वहां पे शिव जी के हाथ कहा जाता है कि हाथ मिले। उसके बाद रुद्रनाथ है जो फिर चढ़ाई है और वहां जाना होता है, वहां शिव जी का मुंह है। फिर मध्यमेश्वर है, मध्यमेश्वर में नाभि और पैर है, इसमें भी पैदल ही चल के जाना पड़ता है। और फिर कल्पेश्वर है जहां पे बाल और सिर मिलते हैं। इन पांचों को मिला के पंच केदार है। और ऐसा कहा जाता है कि जब अगर केदारनाथ की पूरी आपको मतलब भक्ति और पूरा आशीर्वाद देना हो तो आपको पंच केदार के दर्शन करने चाहिए। ऐसी भी मान्यता है कि केदारनाथ के दर्शन के बाद जो भी व्यक्ति है उसको बद्रीनाथ विष्णु के यहाँ भी अपनी हाजिरी लगा के आना चाहिए। मंदिर के पीछे ही शंकराचार्य की समाधि भी है। ये पंच केदार जो हैं उसमें से एक, ये जो पंच केदार हैं उसमें से एक स्थान को छोड़ के बाकी चारों जगहों पे जो दक्षिण के ब्राह्मण हैं उन्हीं के द्वारा ये पूजा होती है। 2013 की जो बाढ़ आई थी वो हम सब आप उससे वाकिफ हैं, कैसे केदारनाथ में बहुत से लोगों लोग उसमें मर गए थे, बाढ़ भयंकर आई थी, लेकिन जो मंदिर का मेन वो था उस पर कोई क्षति नहीं हुई और आज उसका रिकंस्ट्रक्शन हो गया और फिर से बन गया है और अब दर्शन फिर से लोग उसी रफ्तार से कर रहे हैं। वहां पे जो लोग पैदल नहीं चल सकते हैं चौदह किलोमीटर, तो वहां पे अब हेलीकॉप्टर सर्विस भी हो गई है, आप उससे भी जा सकते हैं। रहने के अच्छी स्थान बन गए हैं। जो यहाँ की मूर्ति है, जो शिवलिंग है और जो स्वयंभू है, वो चार हाथ लंबी और डेढ़ हाथ मोटी है। आ, मंदिर में सुबह स्नान ध्यान के पश्चात शिव जी को घी के लेप से लगाया जाता है और इस मंदिर के प्रांगण में द्रौपदी सहित पांच पांडवों की मूर्ति भी है। अंदर घोर अंधकार है और केवल दीपक की रोशनी में ही यहाँ की पूजा अर्चना होती है। आ, मंदिर सुबह छः बजे खुलता है, फिर दिन में अलग अलग समय पे आ, कुछ कुछ देर बंद रहता है, लेकिन शाम को साढ़े आठ बजे मंदिर के पट द्वार बंद हो जाते हैं। केदारनाथ इन सारे ज्योतिर्लिंग में यहाँ पहुँचना थोड़ा सा मतलब दिक्कत है, कष्टकारी तो नहीं बोलेंगे लेकिन थोड़ी दिक्कत है, आपको थोड़ा पैदल चलना पड़ता है। लेकिन आ, मेरी उन सब लोगों से जो अभी थोड़े युवक हैं, यंग हैं, आप लोग पहले ही इसको कर लीजिए, अपने वृद्धावस्था का इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि भगवान केदारनाथ के दर्शन और बद्रीनाथ के दर्शन करने से एक तरह से आप सारे भगवानों का दर्शन कर लेते हैं और आपका ये जीवन सफल हो सकता है। नमस्ते।